सीबीएसी ख्लास दसवां बोड एक्जाम की तरफ से कक्षा दसके चात्रों को गणित की पढ़ाई अब दो लेवल पर कराने का फैसला लिया गया है बोड की सरकुलर के अनुसार साल 2020 से दसवी में गणित की पढ़ाई दो स्तर पर शुरू की जाएगी और परीक्षा भी दो लेवल पर ही होगी एक्जाम फूम में कर सकेंगे चैन CBSE की तरफ से यह बदलाव गणित के कारण चात्रों पर पढ़ने वाले बोज को देखते हुए किया गया है बोड की तरफ से जारी अधिसूचना में कहा गया CBSE ने चात्रों को गणित बेसिक और गणित स्टेंडर्ड पर परिक्षन करने की अपनी योजन सार्जा की नए नियम के अनुसार गणित के पहले स्थर पर कोई बदलाव नहीं किया जाएगा लेकिन दूसरा लेवल कुछ आसान होगा वहीं कुछ मीडिया रिपोर्टस में यह भी कहा जा रहा है कि गणित बेसिक और स्टेंडर्ड के मूल्यांकन में भी अंतर होगा एक जाम फूर्म भरते समय चात्रों के पास गणित बेसिक या गणित स्टेंडर्ड के लिए चयन करने का विकल्प होगा गणित स्टेंडर्ड उन चात्रों के लिए है जो उच्छ कक्षाओं में गणित को आगे पढ़ने की इच्छा रखते हैं जबकि गनित बेसिक ऐसे चात्रों के लिए हैं जो ऐसा नहीं करना चाहतें। गनित के मौझूदा लेवल को Mathematics Standard Level कहा जाएगा। वहीं आसान लेवल को Basic Mathematics कहा जाएगा। चात्र इन दो लेवल में से Math के लेवल का चुनाव कर सकते हैं। यह चुनाव अक्टूबर या नवं कम माना जा रहा है इससे बच्चों में न सिर्फ बेहतर समझ का विकास होगा बलकि उन पर पढ़ाई और पर फार्मेंस का बोज भी कम होगा